Hi everyone, welcome to my channel Love Tarot for You. आज फिर से एक वीडियो लेकर आ रही हूँ आपके लव रिलेशन के बारे में, किस तरह से क्या चल रहा है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन दबा दीजिए। जिन लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है वो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे शेयर कीजिए, जिससे कि ये चैनल आगे बढ़े। मैं यहाँ पर कार्ड्स निकाल रही हूँ, देखते हैं क्या-क्या निकलता है, किसकी एनर्जी आ रही है, दिखाई दे रही है। एक टावर का कार्ड आया है जो कि एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकअप दिखा रहा है, है ना, नाराज़गी दिखा रहा है। और हम्म साइन बता देती हूँ, यहाँ पर आया है water sign Cancer Scorpio Pisces, कर्क वृश्चिक मीन राशि। अर्थ साइन है टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न, वृषभ कन्या मकर राशि। एयर साइन है जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस, मिथुन तुला कुंभ राशि है। और अभी फायर साइन तो हमें नहीं मिला है, देखते हैं क्या निकलता है। यहाँ बहुत हर्ट दिखाई दे रहा है, बहुत तकलीफ दिखाई दे रही है। अर्थ साइन ज़्यादा है और बॉटम की एनर्जी है fire sign Leo Aries Sagittarius Singh धनु और मेष राशि। ठीक है, तो एक तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपकी काफ़ी लड़ाई हुई है, आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं आपके बहुत पर्सन के साथ, और किसी चीज़ को लेकर आप लोगों में क्लैरिटी नहीं थी। यहाँ पर शक भी दिखाई दे रहा है, लड़ाई दिखाई दे रही है, एक दूसरे पर भरोसा ऐसा दिख रहा है कि उठ गया, उसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट्स रहे इतने ज़्यादा इस रिश्ते में। ठीक है, तो आपके रिश्ते में एक तो कॉन्फ्लिक्ट्स रहे हैं, आपकी बात सुनी नहीं गई, मानी नहीं गई, आपने बोल तो दिया लेकिन वो वहाँ पर आपको ये नहीं पता कि उसका असर आपके पर्सन पर हुआ है या नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी आपने काफ़ी लड़ाइयाँ किए हैं। ठीक है, बुरा भला भी बोल दिया है, कुछ हार्श वर्ड्स भी यूज़ किए गए हैं, ठीक है ना, उस लड़ाई में, चाहे आपकी साइड से हो चाहे पर्सन की साइड से हो। यहाँ पर पैसे का एक बहुत बड़ा रोल दिख रहा है। या तो ये हो सकता है कि आपके पर्सन थोड़ा मनी माइंडेड हों या पैसे के पीछे भागने वाले हों, या वो अपने करियर पर ही रहते हों, या ये भी हो सकता है कि जो 3rd party है वो उनके करियर से कनेक्टेड हो, है ना, उनके ऑफिस की हो या फिर जहाँ जैसा वो काम करते हैं वहाँ से उनके साथ कांटेक्ट में आई है, क्योंकि यहाँ पर पैसे का एक, करियर का एक बहुत बड़ा रोल दिखाई दे रहा है। और एक कार्ड तो ये बता रहा है कि आपके जो पर्सन हैं वो कहीं आप ही के क्लोज रिलेशन में हो सकते हैं या क्लोज फ्रेंड सर्कल में हो सकते हैं, है ना। और इस तरह से आप दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आए। बहुत अच्छा रिश्ता रहा है आप दोनों का और आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, ऐसा दिख रहा है। हर चीज़ का ख्याल रखा है आपने अपने पर्सन के, और जो बातें उन्होंने नहीं बताई वो भी उस चीज़ का भी आपने ध्यान रखा है, ठीक है ना। लेकिन एक ऐसी सिचुएशन आपके साथ रही है, मतलब या तो एक बार हो सकता है या बार बार आई है कि आपने खुद को बहुत फंसा हुआ पाया है। आपको आप, आपका दिल इतना टूटा है, आपका मन इतना टूटा है, आपका भरोसा बहुत टूटा है कि आप बहुत फंसे हुए खुद को देखने लग गए थे कि अब कैसे होगा, अब ना तो आगे जाने का है रास्ता है आपके पास, ना ही पीछे जा सकते हैं। इस तरह की सिचुएशन इन कार्ड्स में दिखाई दे रही है, है ना। ऐसा फंसा दिया है आपके पर्सन ने और आप ही के पर्सन की वजह से आप फंसे हुए या तो पास्ट में रहे होंगे या अभी भी फंसे हुए हैं, ठीक है ना। तो ये ब्रेकअप तो हुआ है, बहुत दिल दुखाया है, आपका भरोसा तोड़ा है और अभी हो सकता है कांटेक्ट भी नहीं है आपका या बात भी नहीं हो रही है या कंफ्यूजन दिखाई दे रहा है, क्लैरिटी नहीं है आपके पर्सन के मन में, है ना। आपके पर्सन के दिमाग में क्लैरिटी नहीं दिख रही है। यहाँ पर वो चले तो गए, पैसे के पीछे हो सकता है या किसी पैसे वाले के पीछे हो सकता है, चले तो गए हैं लेकिन लेकिन वहाँ पर क्या हाल है ये नहीं पता, लेकिन अभी भी कंफ्यूजन उनके मन में अभी भी है, है ना, कि उन्होंने सही किया या नहीं किया है। फंसा तो रखा है आपको, बहुत फंसे हुए हैं आप, हो सकता है फाइनेंशियली बहुत फंसे हुए हों, आपने पैसा अपने पर्सन पर बहुत लुटा दिया हो, फिर भी ऐसा सोचते हैं आप कि पैसे की तो चलो कोई बात नहीं, लेकिन जो प्यार दिया आपने उस प्यार का रिटर्न आपको मिलना चाहिए, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा उदास हैं, बहुत हर्ट आपको लगता है, होता है। आप अपने पर्सन की हमेशा ग्रोथ ही चाहते थे, आप चाहते थे कि आपके पर्सन बहुत बड़े आगे ही आगे बढ़ते रहें, अपने करियर में भी, अपनी लाइफ में भी, लेकिन फिर भी ऐसा दिख रहा है कि आपने अब खुद को थोड़ा स्ट्रांग बनाना शुरू किया है। आप अपने पर्सन को बहुत पसंद थे, बहुत तारीफ़ें किया करते होंगे आपकी जब वो ठीक से रहते होंगे आपके साथ, ठीक है।
और अभी भी उनके दिमाग में आप हैं तो बसे हुए तो हैं, लेकिन आप बहुत होपलेस हो गए हैं, है ना, बहुत हर्ट हुए हैं, उन्होंने आपको बहुत हर्ट किया है। यहाँ तक कि ऐसी ऐसी बातें बोली हैं कि आपका मन ही इतना परेशान हो गया कि कुछ चीज़ें तो आपने खुद ही छोड़ दी ऐसे ही, ठीक है। आप चाहते तो आप कर सकते थे, संभाल सकते थे, लेकिन फिर आपको लगा कि अगर उसे ही ये पसंद नहीं है या अगर उसके दिमाग में ही नहीं है तो फिर जो मर्ज़ी करे, ऐसा खुद को टफ बनाते जा रहे हैं, बहुत सोच समझ के प्रैक्टिकल बनने की कोशिश कर रहे हैं, प्रैक्टिकली खुद को बहुत समझा रहे हैं, लेकिन होता कुछ नहीं है, ठीक है ना। आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं धीरे धीरे करके, साथ साथ बैलेंस करते जा रहे हैं अपनी लाइफ को, जो हो रहा है, जो हो चुका है उसके साथ आप आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं, है ना, और आप सक्सेसफुल होते भी जाएंगे। लेकिन ये जो दिल का मामला है तो ये आपको दुख दे ही देता है, तकलीफ़ दे ही देता है, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कि मैसेजेस में आपके लिए क्या निकलता है। स्पिरिचुअल जर्नी, आप में से बहुत सारे लोग स्पिरिचुअल जर्नी में आ गए हैं, अपने पर्सन की वजह से, इस रिलेशनशिप की वजह से स्पिरिचुअल जर्नी में आ गए हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छी, बहुत अच्छा साइन है कि आप स्पिरिचुअली चीज़ों को समझ रहे हैं। लाइज, झूठ से आपको बड़ी तकलीफ़ हुई है। हमेशा आपने यही कहा है कि झूठ मत बोलो, सच बता देना चाहिए या फिर कमिट कर लेना चाहिए, है ना। लेकिन आपके पर्सन ने धोखे में रखा और झूठ ही झूठ बोलते रहे, उससे आपको ज़्यादा तकलीफ़ हुई। आप बहुत अंडरस्टैंड अंडरस्टैंडिंग थे, आप काफ़ी समझदार हैं, लेकिन फिर भी झूठ से आपको बहुत ज़्यादा परेशानी रही है। कंट्रोल, ऐसा है कि कंट्रोल या तो आपने भी हो सकता है किया हो इस रिश्ते को काफ़ी ठीक करने के लिए, काफ़ी कंट्रोल में लाने के लिए एफर्ट्स किए हों आपने, ऐसा लगता है। और ऐसा भी हो सकता है कि पर्सन के कंट्रोल में आप रहे और जैसे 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 पर्सन आपको घुमाते गए वैसे वैसे आप घूमते रहे। ये आपके रिश्ते की हो सकता है सच्चाई हो। सोलमेट्स, देखिए आपके पर्सन आपके सोलमेट थे, तभी आप निकल भी नहीं पा रहे हैं इस रिश्ते से। इसीलिए आपको बार बार लगता है कि आपके पर्सन अभी और आएंगे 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 ही आएंगे, है ना, क्योंकि वो सोलमेट थे आपके।
ट्विन फ्लेम, देखो सोलमेट या ट्विन फ्लेम एनर्जी वाले पर्सन आपके थे, आपके हैं। तो अगर आपके पर्सन ऐसे हैं तो वो वापस तो आपके पास आएंगे ही आएंगे, चाहे कितने भी धक्के मिलें, ठीक है। ऐसा ही वो भी फील करते हैं। ट्विन फ्लेम वाली एनर्जी या सोलमेट वाली एनर्जी में आप हैं और ऐसे में स्पिरिचुअल जर्नी ज़रूरी होती है, ठीक है ना। उसी से ही रिश्ता पूरी तरह से बन जाता है। बॉस, ऐसा हो सकता है कि बॉस का कुछ तो इन्वॉल्वमेंट आपके रिश्ते को लेकर रहा है, है ना। या तो ये हो सकता है कुछ बॉसी नेचर हो, या फिर ये हो सकता है कि बॉस का कुछ इंटरफेरेंस रहा हो, या ये हो सकता है कि 3rd party ही बॉस हो, ठीक है। तो कुछ तो बॉस का कनेक्शन यहाँ पर नज़र आ रहा है। एंड है हीलिंग। तो जो लोग स्पिरिचुअल जर्नी में हैं डेफिनेटली हीलिंग तो कर ही रहे होंगे अपनी, और आपकी हीलिंग चल भी रही है, हीलिंग हो रही है आपकी, है ना। तो ये आपके लिए मैसेजेस निकल कर आए हैं। इन कार्ड से भी मैं एक कार्ड निकाल कर आपको बता देती हूँ क्या यूनिवर्स आपको बताना चाहता है। प्राइड, देखिए वैसे तो ये जो है ना आपका, आप जो भी कर रहे हैं आपको खुद पर वैसे भी प्राउड तो होना ही चाहिए, और ये कि ये प्राइड की बात भी है आपके लिए कि आपने इस रिश्ते को बहुत अच्छी तरह से निभाया है, आपने इस रिश्ते के लिए सब कुछ किया है, तो ये आप जानते भी हैं अपने अंदर अंदर, ठीक है। और देखते हैं कि अब ये रिश्ता कैसा चलना है। Eight of wands, very good, बहुत बढ़िया एक्शन, बहुत स्पीडी एक्शन दिखाई दे रहा है, स्पीडी एक्शन, चीज़ें ठीक होते हुए, पैशंस दिखाई दे रहे हैं, इतना पैशन जनरेट हो रहा है कि हो सकता है आपके पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हो। एक कमिटमेंट का कार्ड मिला है, कमिटमेंट देने का कार्ड मिला है, तो हो सकता है कि जब वो पैशन इतने जनरेट हो रहे हैं उनके आपके साइड, तो वो आपको कमिटमेंट देने का सोच रहे हैं, है ना। चैरियट, एक और एक्शन का कार्ड मिल रहा है, तो अगर आपकी बात नहीं हो रही है तो वो बात भी करना शुरू कर दें, करने वाले हैं, और हो सकता है एक वीक के अंदर अंदर आपसे बात भी करना शुरू कर दें, ठीक है ना। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, तो, तो यहाँ पर किसी का इन्फ्लुएंस तो है, कोई लेडी है, मिडिल एज की लेडी है, और उसका इन्फ्लुएंस आपके पर्सन के ऊपर है, और उस, इसी का इन्फ्लुएंस आपकी ये लव लाइफ में पड़ा है, ठीक है ना। ये लव लाइफ में आपकी ये है। और मेल भी है कोई, हो सकता है पेरेंट्स हों, हो सकता है कोई एल्डरली मेल हो सकते हैं, लेकिन कुछ तो हैं, कोई तो हैं, दो लोग तो हैं, मेल या फीमेल कुछ भी हो सकते हैं, वो तो हैं जिनका असर आपकी लव लाइफ पर पड़ा है और उसकी वजह से आपकी लव लाइफ जो है उसमें टावर मोमेंट आया है, ठीक है। तो ऐसे में एक्शन का कार्ड तो हमें मिला है, रीजंस भी यूनिवर्स ने बताए हैं कि कुछ तो है, कोई किसी का इन्फ्लुएंस है, कोई तो आपके लाइफ में, लव लाइफ में पंगा क्रिएट कर रहा है, प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है। ऐसे में इसको क्या करना चाहिए? देखो ये कार्ड तो यह आया है, ये धोखेबाज बहुत है, ये जो जो लोग हैं ना जो आपके रिश्ते को ख़राब किए हुए हैं, तो वो उनका कैरेक्टरिस्टिक ये आया है कि वो बहुत चालाक हैं, क्लेवर हैं और झूठे हैं, मक्कार हैं ये लोग, और इसी वजह से आपका रिश्ता ख़राब हुआ है। तो ऐसे में इनको तो रास्ते से हटाना ही आपको पड़ेगा, ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना चाहिए देख लेते हैं, क्या गाइडेंस हमें कार्ड्स देते हैं, ठीक है। इनको रास्ते से हटाने के लिए क्या करना चाहिए, हटाना भी चाहिए या फिर अपने आगे ध्यान देना चाहिए, जो भी है जैसा भी है वो देखते हैं, है ना। चैरिटी कनेक्टेड हेवन, देखो ये तो ये कह रहे हैं कि आप हेवन से कनेक्ट हो जाओ, आप यूनिवर्स से या हेवन से कनेक्ट हो जाओ और उनको बोलो, फिर आप रिसीव करने लग जाओगे, आप अबंडेंस या फिर आप लव रिसीव करने लग जाओगे, ठीक है। ऐसा कह रहे हैं कि आप उनको हार्म मत करो, जो लोग ये आपके रास्ते में अड़े हुए हैं, बाधा बन रहे हैं, रुकावटें हैं आपके रास्ते में, आप उनको मत करो कुछ, बल्कि आप यूनिवर्स से कनेक्ट होकर उससे, उनसे मांगो, उनसे बोलो कि मेरे साथ ये हो रहा है और मुझे कुछ आप रास्ता दिखाओ, ठीक है ना। तो इनसे देखते हैं क्या कार्ड आपके लिए निकलता है। ये बहुत पावरफुल और बहुत अच्छे कार्ड्स हैं और बहुत ही सटीक दे बत, बताते हैं, बहुत सटीक बताते हैं ये, है ना। ये बहुत अच्छे एंजल कार्ड्स हैं, इनका प्रिडिक्शन बहुत ही एक्यूरेट आता है। जिन जिन लोगों के लिए मैंने इसकी रीडिंग की है बहुत ही बढ़िया एक्यूरेट आता है।
देखो यहाँ पर ये कार्ड ये बता रहा है कि ट्रांसफॉर्मेशन की या तो ज़रूरत है या फिर आप ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। आपकी हालत ऐसी है कि ऐसा लगता है कि जैसे आपको एक हग चाहिए, ऐसा चाहिए कि जैसे कोई आपको बस आके गले लगा ले। ये आ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक फीलिंग है। इसका मतलब ये है कि आप अंदर अंदर बहुत वीक होते जा रहे हैं। भले ही खुद को आप स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं लेकिन अंदर अंदर काफ़ी वीक हैं। आपने खाली सीमेंटिंग की है अपनी, है ना, जैसे ऊपर ऊपर से सीमेंट लगा लेते हैं और बाहर से दिखने लग जाता है कि ये तो बहुत हार्ड है, ऐसा है आपके साथ, ठीक है। तो ऐसा कार्ड कह रहे हैं कि एक तो सेल्फ नर्चर करो, आप खुद पर ध्यान दो, अपने अंदर देखो। अंदर देखो का मतलब कि आप मेडिटेशन करो, इसका मतलब आपको मेडिटेशन से फ़ायदा होगा, ठीक है ना। और जो भी आप फील करते हैं उसको इग्नोर मत कीजिए, आप उसको फील कीजिए। जो भी फील करते हैं, जो भी प्रेजेंट लाइफ में आपके पास है उसको आप चेरिश कीजिए। और अगर आपके अंदर कुछ गुस्सा है या आपके अंदर रोना है, दुख है, तकलीफ़ है अगर आपके अंदर ना, तो आप इसको पकड़ो मत। पकड़ के रखा हुआ है आपने ना, उसको रिलीज़ करने दो। आप जैसे ही रिलीज़ करोगे इसको तो ट्रांसफॉर्मेशन होने लग जाएगा। फिर ये जो मैजिक मैजिक से हैं या फिर जो यूनिवर्स की एनर्जीज़ हैं वो आप तक कनेक्ट होने लगेंगी। इसका मतलब ये है कि आपने अंदर अपने अंदर अभी बहुत कुछ भर रखा है, क्लेंजिंग की ज़रूरत है, ठीक है ना। आपको अपने चक्रास पर काम करने की ज़रूरत है, चक्रास को क्लीन कीजिए, तभी ये जो मैजिक है, ये जो ट्रांसफॉर्मेशन का मैजिक है, ये आपके लिए काम करेगा, ठीक है ना। आप चक्रा ब्रेसलेट पहन सकते हैं, अच्छा चार्ज किया हुआ है ना। मैटर करती है चार्जिंग, हीलिंग कैसी है। अगर पावरफुल हीलिंग है तो वो अच्छा काम करेगी, डेफिनेटली करेगी ही करेगी, है ना। क्रिस्टल्स बहुत अच्छा काम करते हैं, चार्जिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। और ये जो कार्ड है ये हमें बता रहा है कि आपका रिलेशनशिप बहुत डीप था और एक दूसरे को आप हमेशा एक दूसरे के सपोर्ट में देखते थे। हमेशा आपने यही सोचा कि ये डिवाइन ने आपको दिया है आपका पार्टनर, तो ये आप ही के लिए है, आपका सोलमेट है, ट्विन फ्लेम है। आपको ये रियलाइज़ होता है, आपको ये फील होता है, है ना। और जब आप दोनों एक साथ होते थे तो वो एक अलग ही एनर्जी आपको महसूस होती थी, दोनों को ही महसूस होती होगी। तो ये कनेक्शन तो आपका डिवाइन ही था, यूनिवर्स की तरफ से ही कनेक्शन था और ये यूनिवर्स ही इसको फिर से मिलाएगा, ठीक है ना। हालांकि इस रिश्ते में बहुत डिफ़िकल्टीज़ भी रही हैं, काफ़ी कुछ सफ़र किया है और कई बार ऐसे पॉइंट्स भी आए हैं जिसमें कि आप बहुत दुखी हुए हैं। ऐसे ऐसे पॉइंट्स या ऐसे ऐसे वो सिचुएशंस आई हैं जिसमें कि आप बहुत ही ज़्यादा जैसे शेक हो गए, जैसे कि हिल गए आप। लेकिन ऐसी भी आपके साथ कुछ कहना चाहिए टाइम रहा है जिसको, जिसमें कि आपको अच्छा भी लगा है, आप बहुत खुश भी हुए हैं, है ना। और कुछ इस तरह का बॉन्ड आपके दोनों के रिलेशन में है या पहले था कि अगर एक पार्टनर कुछ सोचता था तो दूसरे पार्टनर को पता लग जाता था, है ना। अगर एक पार्टनर कुछ परेशान होता था तो दूसरे को पता लग जाता था। तो ये एक कनेक्शन था जो कि बहुत ही हार्मोनिक था और जो कि बहुत नेचुरल था, क्योंकि ये आपका ट्विन फ्लेम और सोलमेट कनेक्शन है, ठीक है। तो ऐसा है कि आपको एक दूसरे की आँखों में पता लग जाता था देखकर कि इसकी क्या आ, क्या सिचुएशन है या इनको क्या चाहिए, ऐसा आपके साथ रहा है, ठीक है ना। तो ये एक पावरफुल कनेक्शन था आपका और इसमें कुछ फियर्स भी आ गए बीच में, फियर्स है ना, डर डर आ गए। तो ये जो इस तरह के कनेक्शन होते हैं ये लाइफ चेंजिंग कनेक्शन होते हैं, है ना। तो ये तो आपका कनेक्शन जो है, ये रिलेशन जो है, ये तो आपका कंप्लीट होगा ही, ये आप दोनों वापस आएंगे ही आएंगे, मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। ये इन्हें अलग करना आसान नहीं है। और ये जो है इस पर आप ध्यान ज़रूर दीजिए, ये इम्पॉर्टेंट है। आपने अपने अंदर बहुत कुछ भर रखा है, जब तक इसको रिलीज़ नहीं करेंगे, है ना, तब तक आपके चक्रा हील नहीं होंगे। जब तक आपके चक्रा हील नहीं होंगे, ये जो मैजिक है ना, यूनिवर्स की एनर्जीज़, ये सारी हमारे अराउंड घूम रही हैं, सब कुछ है। जैसे एक मोबाइल होता है, जैसे ही उसमें रिंग बजती है ना, तो कैसे बजती है, आसपास सिग्नल होते हैं ना, तो वो तब जब उसकी लाइन खुली होती है तो वो रिंग आ जाती है, बात हो पाती है। लेकिन अगर लाइन बिजी होगी तो रिंग नहीं आएगी आपको, ठीक है ना, बिजी बिजी जाता रहेगा। ऐसे ही आपका है कि अगर आपके अंदर बहुत कुछ भर रखा है, है ना, तो वो जो यूनिवर्स की एनर्जीज जो चारों तरफ एंजल्स घूम रहे हैं, वो घूमते हैं, एंजल्स चारों तरफ घूमते हैं, है ना। तो ऐसे में अगर आप खुद को खाली रखेंगे, खुद का खुद को क्लीन कर लेंगे, तो वो ज़रूर आपसे कनेक्ट हो जाएंगे। आप उन्हें महसूस कर पाएंगे, देख पाएंगे एंजल नंबर्स के थ्रू या एंजल्स के साइन के थ्रू, या फिर आप डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं, आप उनको फील कर सकते हैं कि एंजल्स आपके आसपास हैं और आप उनको अपनी बात बता सकते हैं। ये भी एक एंजल का गाइडेंस है। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग एंजल्स से कनेक्टेड हों किसी ना किसी तरीके से, ठीक है। तो ये एंजल की तरफ से आपको गाइडेंस है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो और आप ये वाले पॉइंट तक देख रहे हो तो इसका मतलब ये आपके लिए एंजल्स की साइड से गाइडेंस है, क्योंकि मैं एंजल्स से कनेक्टेड हूँ, ठीक है। एंजल्स से मैं काम भी करवा लेती हूँ और मैं कनेक्टेड हूँ, एंजल्स से मैं बात भी कर पाती हूँ, ठीक है। तो एक कार्ड और निकाल के देखते हैं आपके लिए क्या बता रहे हैं। इम्प्रूविंग सिचुएशन, सिचुएशन बहुत जल्दी इम्प्रूव होती जा रही है, तो इसका मतलब कि एंजल्स आपके लिए काम कर रहे हैं, ठीक है। बीच बीच में गाइडेंस ज़रूर लेने चाहिए क्योंकि हम माध्यम ही हैं एंजल्स की बात आप तक पहुंचाने के लिए। आपको ऐसा लगता है कि जैसे कुछ लोगों को, ज़रूरी नहीं है सबको लगता हो, कि जैसे आपके अंदर ही कमी है इसीलिए आपके Person आपके साथ नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये गलत है आपका सोचना। परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता है, लेकिन फिर भी आपके अंदर एक फ्रेगरेंस है, एक अलग तरह की फ्रेगरेंस है जो कि आपके Person अभी नहीं पहचान पाए, है ना। पहचान तो गए थे तभी तो आपसे कनेक्ट हुए थे, लेकिन फिर भी वो किसी वजह से आपसे दूर हैं। तो इस तो यही जो फ्रेगरेंस है आपको वही इम्प्रूव करनी है अपनी, खुद पर ध्यान देकर, है ना। और आ, हाँ, आप जो भी हैं जैसे भी हैं, खुद को बस प्यार कीजिए, सेल्फ लव करना सीखिए, सेल्फ लव कीजिए आप, ठीक है। और चक्रास पर काम कीजिए अपने, वो ज़रूरी है आपके लिए। जब चक्रास पर काम करेंगे तभी खाली हो पाएंगे आप, चक्रास को क्लीन कर पाएंगे और फिर अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे आप, अपना रिलेशनशिप भी ठीक कर देंगे, है ना। एक अच्छा चार्ज किया हुआ आप क्रिस्टल पहन लीजिए, चक्रा ब्रेसलेट पहन लीजिए। जो चाहिए वो आपको मिलेगा। एफर्ट करो, ताकत रखो अपने अंदर वो पाने की, है ना। और देखो ये भी यही कह रहे हैं, फिर से वापस से आपके लिए क्या एंजल ने बताया है, रिलीज़ the old, जो कुछ अंदर दबा रखा है ना उसको रिलीज़ करो आप। रिलीज़ करोगे जब वो खाली होगी जगह तभी वो आगे बढ़ेगी, क्योंकि आपकी स्पिरिचुअल जर्नी ऑलरेडी चल रही है, उसके लिए आपको क्लिनजिंग बहुत ज़रूरी है, क्लिनजिंग ज़रूर होनी चाहिए, है ना। तो अब आगे देख लेते हैं आपका कब तक आपकी लाइफ ये बदलने जा रही है, ठीक है। आपकी लाइफ कब तक बदलने जा रही है और आपके रिश्ते में कैसे कैसे सिचुएशन इम्प्रूव होती जा रही है।
हम्म देखो, एक तो स्टार का कार्ड आया है यहाँ पर, तो बहुत अच्छा पॉजिटिव कार्ड है। यहाँ पर बहुत अच्छी होप है आपके लिए कि आपके पर्सन जो है वापस आ जाएंगे, आपका प्यार आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर ये कार्ड ये कह रहा है कि आपको कुछ एफर्ट्स करने की ज़रूरत है, ठीक है, उसमें कुछ एनर्जी लगाने की ज़रूरत है अपने रिश्ते में। तो इस पर आप सोचना। और जो भी वापस गया है, जो भी आपका रिश्ता टूटा है, जैसे भी टूटा है चाहे, तो वो फिर से स्टार्ट होगा। फिर से स्टार्ट होने का मतलब ये है कि और ज़्यादा बेहतर होकर आपके पास आएगा, ठीक है। और ऐसा है कि आपके पास तो अभी भी ऑप्शंस हैं, और ऐसा हो सकता है कि हो सकता है पर्सन के पास भी ऑप्शंस हो, लेकिन अब उन्हें वो चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं, अब उन्हें याद आपकी आ रही है। तो ऐसे में एक अच्छा साइन हमें दिखा रहे हैं कार्ड्स कि अगर आपकी याद आपके पर्सन को आ रही है तो ये तो फिर बहुत जल्दी आपके पास होने वाले हैं आपका, क्योंकि इम्प्रूव तो हो ही रही है सिचुएशन, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है वो आपको वीडियो के थ्रू आपको पता लग गया है कि एंजल्स आपसे क्या कह रहे हैं कि आपको क्या करना है जिसकी वजह से आप अपनी मंजिल तक पहुंच पाएंगे, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है टेन डेज़, टेन वीक्स हो सकते हैं, फोर वीक्स हो सकते हैं। आपके, आपको एक अच्छी न्यूज़ अपने रिश्ते के रिश्ते में मिलने वाली है, एक अच्छी न्यूज़ मिलने वाली है आपको अपने रिश्ते में दस दिन के अंदर या चार हफ्तों के अंदर, ठीक है, क्योंकि ये बहुत सुपर स्ट्रॉन्ग कार्ड है स्टार का। और इसका मतलब ये भी है कि आपकी प्रेयर्स यूनिवर्स तक पहुंच रही हैं और यूनिवर्स आपको वो चीज़ें सारी दे रहा है, ठीक है ना। तो ऐसा है, ये बहुत बढ़िया पॉजिटिव रीडिंग है। और जुड़े रहिए मेरे साथ चैनल पर, क्योंकि यहाँ पर एंजल्स से कनेक्टेड गाइडेंस आपको मिलता है, ठीक है। और भी जो मुझे पता चलता रहेगा वो मैं बताती रहूँगी। डेली बेसिस पर कोशिश कर रही हूँ कुछ एंजल के गाइडेंस के लिए आपको एक छोटी-छोटी वीडियो बनाकर रोज़ दे दिया करूँ, क्योंकि थोड़ा सा ना वो ऐसा होता है कि वो मुझे बहुत गाइडेंस देते हैं लेकिन मैं आपको नहीं दे पाती हूँ, बिजीनेस है थोड़ी सी, लेकिन मुझे करना चाहिए आप लोगों के लिए, इतना तो ज़रूर करना चाहिए, तो मैं करूँगी, डेफिनेटली करूँगी। और इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना रखिएगा बहुत बहुत ख्याल, क्योंकि आप सभी लोग मेरे लिए बहुत ख़ास हैं। I love you all. अगर मुझसे क्रिस्टल्स आपको चाहिए चार्ज किए हुए हैं तो वो भी आप ले सकते हैं। बहुत बढ़िया क्रिस्टल्स हैं, ओरिजिनल क्वालिटी है और चार्जिंग तो आप पूछिए ही मत, बहुत अच्छी हीलर हूँ। uh, मैं रेकी ग्रैंड मास्टर हूँ, क्वांटम हीलर हूँ, थीटा हीलर हूँ, इन्फिनिटी हीलर हूँ और लामा फेला हीलर हूँ।
ठीक है। तो हीलिंग में अच्छी खासी एक्सपर्टीज़ है। किसी क्रिस्टल को अगर चार्ज कर दूं तो उसकी प्रॉपर्टीज़ ही कुछ की कुछ हो जाती हैं, ऐसा है, ठीक है। तो वीडियो को यहाँ पर ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Bye bye.